फार्मा में दो टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है और थोड़े कंफ्यूजिंग है। एक है efficacy, efficacy of the drug और दूसरी है potency of the drugs. Efficacy और potency में क्या डिफरेंस है? Efficacy बेसिकली जो है ना आपकी maximum effects a drug can produce, ये मैक्सिमम इफेक्ट्स है कोई भी ड्रग हो वो किसी भी receptor पे प्रोड्यूस कर रहा हो, that that would be called as efficacy of that drug. अब हम इसको थोड़े मतलब समझने की कोशिश करते हैं कि efficacy दो मुख्तलिफ ड्रग्स हमारे पास अगर हो, लेट सपोज हमारे पास एक ड्रग है ए है और दूसरी ड्रग है बी है, सही है। ये हमारे पास ग्राफ है efficacy का। यहाँ पे एक्स एक्सिस में हमारे drug dose शो हो रहा है और वाई एक्सिस में हमारे पास है मैक्सिमम इफेक्ट जो कि ड्रग प्रोड्यूस कर सकता है। इस ग्राफ में दिखाया गया है दो ड्रग्स को, एक है ड्रग ए दूसरा है बी, और इनकी efficacy को डिफ्रेंशिएट किया गया है। इसमें एक्स एक्सिस में हमारे पास drug dosage है और वाई एक्सिस पे हमारे पास मैक्सिमम इफेक्ट्स है जो कि वो ड्रग किसी ख़ास कंसंट्रेशन में या किसी ख़ास डोज में वो प्रोड्यूस कर रहा है। अब ये है कि जो ड्रग ए है उसके जो मैक्सिमम इफेक्ट्स है वो हंड्रेड परसेंट है इन कंसंट्रेशन, इस इस कंसंट्रेशन पे, सही है। तो इसका जो मैक्सिमम इफेक्ट वो हंड्रेड परसेंट इस कंसंट्रेशन पे है, जबकि जो ड्रग बी है हमारे पास वो उसी कंसंट्रेशन पे उसी receptor पे उसका जो इफेक्ट है वो है मैक्सिमम जो इफेक्ट है वो फिफ्टी परसेंट है, इससे ज़्यादा वो प्रोड्यूस नहीं कर सकता। तो ये ड्रग ए और ड्रग बी के बीच में efficacy का डिफरेंस है। तो इसका मतलब ये है कि ड्रग ए जो है ना उसका किसी ख़ास receptor पे जो इफेक्ट है वो ड्रग बी से ज़्यादा है, या आप ये कह सकते हो कि drug A is more efficient than drug B. अब दूसरी चीज़ हमारे पास है potency. Potency का मतलब ये है कि amount of drug needed for a given effect. आपके पास कोई भी इफेक्ट है उसको, उस इफेक्ट को प्रोड्यूस करने के लिए आपके पास अमाउंट कितनी होनी चाहिए। तो आपके पास इफेक्ट पहले से है कि आप कह रहे हो कि इतना इफेक्ट मुझे प्रोड्यूस करने के लिए कितने अमाउंट में ड्रग चाहिए। अगर कोई, कोई ड्रग आपके पास लेस अमाउंट में वो इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है तो इसका मतलब ये है कि ड्रग इज़ मोर पोटेंट। और अगर उसी इफेक्ट को प्रोड्यूस करने के लिए आप ज़्यादा आपके पास अगर ड्रग का अमाउंट हो, रिक्वायर्ड हो तो इसका मतलब ये है कि that drug is less potent. तो ये भी हम पिक्टोरियली हम इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पे ए, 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 दो ड्रग्स है, एक है ड्रग ए और दूसरा है ड्रग बी। अब इस ड्रग इस ग्राफ में दिखाया गया है कि इसके जो एक्स एक्सिस में इसका ड्रग, ड्रग का डोज है और वाई एक्सिस में इसके मैक्सिमम इफेक्ट्स दिखाए गए हैं और ऊपर साइड में रिलेटिव potency दिखाई गई है कि जो दो ड्रग्स है ड्रग ए वो फिफ्टी परसेंट अपने इफेक्ट्स प्रोड्यूस करने के लिए उसका जो कंसंट्रेशन हमें इतना चाहिए, सही है।
और जो ड्रग बी है वो उसी रिसेप्टर पे 50% उसके जो इफ़ेक्ट्स है वो प्रोड्यूस करने के लिए उसका जो कंसंट्रेशन है वो हमारे पास इतना चाहिए। उसका मतलब ये है कि सेम इफ़ेक्ट्स मतलब 50% इफ़ेक्ट्स प्रोड्यूस करने के लिए ड्रग ए हमें कम अमाउंट में चाहिए, इतने अमाउंट में चाहिए, और जो ड्रग बी है वो हमें ज़्यादा अमाउंट में चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि सेम इफ़ेक्ट्स प्रोड्यूस करने के लिए ड्रग बी हमें ज़्यादा अमाउंट में चाहिए, तो इसका मतलब ये है कि drug B is less potent than drug A. तो ये हो गया potency और efficacy के बीच में डिफरेंस।